नमस्कार साथियों, ऑस्ट्रेलिया में एक बहुत ही टिपिकल और इंटरेस्टिंग सिचुएशन सामने आई है जहाँ पर सडन इन्फेंट डेथ होना शुरू हुई है। मतलब जो छोटे बच्चे होते हैं, इन्फेंट का मतलब जो एक साल से छोटा बच्चा होता है उसे इन्फेंट कहा जाता है, तो उनकी सडन डेथ, बच्चा बिल्कुल हेल्दी है, बच्चा बहुत एक्टिव है, कोई एज सच इश्यू नहीं है, कोई हेल्थ प्रॉब्लम नहीं है, कोई हेल्थ का इम्प्लीकेशन नहीं है, बट एकदम से उस बच्चे की डेथ हो जाती है। इस इसे एक सिंड्रोम कहा गया और इसे S I D S sudden infant death syndrome नाम दिया है। अब ऑस्ट्रेलिया में ऐसा क्यों हुआ, क्या रिसर्च कहती है, कितना सैंपल सर्वे था, रिसर्च कितनी करेक्ट है, हम अपने छोटे बच्चों की सुरक्षा के लिए उन्हें किस प्रकार से इस सिंड्रोम से दूर रखें, इन्हीं सब बातों की चर्चा करेंगे हम आज के लेक्चर में। मेरा नाम है ऋषि सुधांशु पांडे। उससे पहले मैं आपको बस बता देना चाहता हूं कि भाई NCERT के लिए एक जून से मंडे, वेंसडे और फ्राइडे को लाइव क्लासेस लेंगे सिद्धांत सर। तो अगर आप अपने सारे बेसिक्स क्लियर करना चाहते हैं NCERT से रिलेटेड तो अभी एनरोल करें, क्योंकि 25% ऑफ है इन सब पे और बहुत ही बढ़िया ऑफर है आपको अपने कोर्सेज को लेने का और सारे बेसिक्स को क्लियर करने का। चलिए अब चलते हैं न्यूज पे कि भाई a team of researcher in Australia, जैसा कि मैंने आपको बताया, उन्होंने एक बायोकेमिकल मार्कर को ब्लड में इंजेक्ट किया और वहां से पता किया कि यहाँ पे जो न्यू बॉर्न बेबीज हैं वो एस I D S यानी सडन इन्फेंट डेथ सिंड्रोम से रिस्क में हैं। और उसमें उन्होंने कहा कि एक पर्टिकुलर ब्यूट्रल कोलिनेस्टेरेस ये करके एक एंजाइम होता है जिसे बी सी एच ई नाम दिया गया, although it's it's very tough to pronounce, obviously it's tough to pronounce, इसलिए अपन इसको B C H E enzyme नाम ही लेंगे। ये आफ्टर बर्थ जो एक समय होता है एक वर्ष का, उस आयु के दौरान इसकी जो मात्रा थी कम मानी गई। अब इस बी सी एच एंजाइम का क्या इंपैक्ट होता है, किसकी क्या जरूरत है, इसको कैसे बढ़ाया जा सकता है, इन सब की चर्चा करते हैं। पहले बताते हैं कि low level of B C H E enzyme affects sleeping infants ability to wake up और respond to their environment. होता क्या है, बच्चा बहुत हेल्दी है और वो सो रहा है, जैसे आप और मैं भी हेल्दी हैं और सो रहे हैं, लेकिन एक ऐसा मोमेंट आता है जिससे कि तुरंत हम जग जाते हैं। वो जो तुरंत जगने वाली एबिलिटी है वो कौन कंट्रोल कर रहा है बच्चों में? ये B C H E enzyme. The enzyme is an important part of the autonomic nervous system, जिसकी मैंने अभी बात की कि हम सो रहे हैं और एकदम से हम जगते हैं, वो है ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम, जब हम अनकॉन्शियस या फिर इनवॉलेंटरी फंक्शन कर रहे होते हैं। अब एस I D S क्या होता है? <clears throat> Sudden infant death syndrome is the unexpected death of an apparently healthy infant. जैसा कि मैंने आपको बताया कि बच्चा हेल्थी है, बच्चे में कोई हेल्थ इश्यूज नहीं है। सामान्यतः ऐसा कब होता है? It usually occurs जब बच्चा सो रहा होता है। ऑल्दो रेयर केसेस में जब बच्चा जग रहा होता है तब भी ऐसा हो सकता है, और उसे कॉट डेथ कहा जाता है। कॉट क्यों कहा जाता है अभी मैं बताऊंगा थोड़ी देर में।
कुछ न्यूबॉर्न बेबीज जो कि प्री मैच्योरली यानी अपने नौ माह के जो पूरा टाइम है उनके पैदा होने में, उससे पहले जैसे सात महीने, आठ महीने में पैदा होते हैं, वो लोग और जिन बच्चों का जन्म के समय वज़न कम होता है, वो इसके लिए बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट है, रिस्क रखते हैं, ग्रेटर रिस्क रखते हैं। एग्जैक्ट कॉज ऑफ़ एसआईडीएस तो अभी नहीं पता, फिर भी इन इस नई रिसर्च में कुछ जो चीजें हैं, जैसा कि मैंने बीसीएच एंजाइम बताया आपको, वो एक बहुत बड़ा रीजन निकल के सामने आया है। What does the new research say? New research का कहना है कि ascertain the cause of SIDS, blood spots जो न्यूबॉर्न इन्फेंट्स थे और इस जो बच्चों में पाए गए उनको देखा गया, उनके सैंपल्स को स्क्रीन किया गया, किसके लिए बीसीएचई एंजाइम है और उसका टोटल प्रोटीन कंटेंट कितना है, ये सब देखा गया। उन सभी सैंपल्स में 26 बच्चे जो थे, इन्फेंट्स थे, वो एसआईडीएस के कारण एक्सपायर हुए, जबकि इकतालीस अन्य रीजंस के कारण और 655 जो सर्वाइविंग इन्फेंट्स थे। तो ये था फैक्ट यानी डेटा। अब मैं आपको बताता हूँ बच्चा एक्सपायर कैसी, किस तरीके से इशू रेज होता है। आपने देखा होगा कई बार बच्चे उल्टे सोते हैं, ठीक है। अब बच्चे उल्टे सो रहे हैं तो अगर उनका बीसीएचई एंजाइम अच्छा है तो तुरंत इस पोजीशन से सर उठा के अपनी करवट लेंगे, या तो ये सिचुएशन हो सकती है सर उठा के सांस ले लें, या फिर ये सिचुएशन हो सकती है कि वो करवट बदल के अपनी नाक और मुँह जिस साइड से वो हाँ सांस लेते हैं उसको एयर के डायरेक्शन में ले। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि ये फेलियर होता है अराउजल का, जिससे कि उन्हें होता है एस्फिक्सिया, प्रोग्रेसिव एस्फिक्सिया आता है, उससे हाइपोक्सिया कोमा में जाता है। हाइपोक्सिया कोमा का मतलब है कि नर्वस सिस्टम बिल्कुल ब्लैंक हो रहा है क्योंकि ऑक्सीजन नहीं पहुँच रही है। इसका नेक्स्ट स्टेप होता है ब्रेडिकार्डिया एंड गैस्पिंग, और फिर अल्टीमेटली है failure of failure of auto resuscitation resulting on death, कि बच्चा उठ नहीं पाता और उसका ऑक्सीजन का लेवल है बिल्कुल डाउन हो जाता है, तो ब्रेन डेड, वो डेथ हो जाती है उसकी। तो ये पूरा सिस्टम है जो बीसीएचई एंजाइम के कारण होता है। इसमें कुछ महत्वपूर्ण बिंदु भी निकले, उनकी चर्चा कर लेते हैं। पहली चीज है कि जिन जिन बच्चों की डेथ हुई, जिन जिन इन्फेंट्स की डेथ हुई, उनका एसआईडीएस जो बीसीएचई लेवल था वो सिग्निफिकेंटली काफी ज्यादा कम था किसकी तुलना में, जो बच्चे यानी जो इन्फेंट जिंदा बचे। Low BCHE activities associated with severe systematic inflammation. अगर आपके शरीर में इन्फ्लेमेशन की समस्या है तो आपका बीसीएचई जो एंजाइम है वो काफी ज्यादा कम पाया जाता है। और एक इंपॉर्टेंट चीज है कि इस इसी ही कारण माना जाता है कि इस चीज का higher mortality after sepsis and cardiac events, मतलब ये दो इवेंट हैं जिनके बाद ये सीवियर सिस्टमेटिक इन्फ्लेमेशन और बीसीएचई की एक्टिविटी है उसकी डेथ को एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट इंडिकेटर माना जाता है। नेक्स्ट है inflammation has been thought to be a factor और एसआईडीएस केसेस, जो मैंने अभी आपको बताया ही है। स्टडी ये भी कहती है कि mild inflammatory changes in the body है walls of air passage of the lungs, जहाँ बच्चे सांस लेते हैं, जैसे मैंने इस इमेज में आपको बताया कि बच्चे जब सांस ले रहे हैं तो उसके साथ चैलेंजेस हैं, तो इन्हीं के लिए Were observed in S I D S infants as early as अठारह पहली बार तब ये ऑब्जर्व किया गया था, इशू था। प्रीमेच्योरली डिलीवर्ड बेबीज जो होते हैं, जिनके हमने बताया कि ज़्यादा रिस्क पे होते हैं, और उनको किस पे कब माना गया कि 1957 की स्टडी कहती है कि BCHE is infancy found that there was no difference in the levels of the enzyme in premature and mature newborn infants. तो अब देखो, इस जो नई स्टडी उसने तो कहा कि इसका इंपैक्ट होता है, लेकिन 1957 में एक स्टडी हुई थी, उसने कहा था देर वाज नो बेसिक और बहुत मेजर डिफरेंस नहीं था किसमें, जो न्यूबॉर्न बेबी बेबी थे जो प्रीमेच्योर हुए हैं और जो मैच्योर हुए हैं। साथ ही एक इंपॉर्टेंट चीज है कि आजकल जो हमारा लाइफस्टाइल बदल गया है उसमें खास तौर पे महिला और जो पुरुष, मतलब माता और पिता दोनों ही स्मोकिंग यानी सिगरेट पीना या फिर स्मोक करना ऐसी एक्टिविटीज में जुड़े हुए हैं, इनका एक बहुत मेजर इंपैक्ट माना गया है इस एस I D S event को बढ़ाने में। इस स्मोकिंग के और भी नेगेटिव इंपैक्ट्स हैं। तो अब इस स्टडी की लिमिटेशंस क्या है, क्योंकि it's just an study, ये कोई बहुत प्रूफ या फिर मेडिकल अप्रूवल या उसके साथ नहीं है। यहाँ कुछ लिमिटेशंस हैं। क्या लिमिटेशंस हो सकती है कि पहली तो चीज है कि इनका सैंपल जो है वो बहुत लिमिटेड है, बहुत कम है। साथ ही साथ दो वर्ष पुराने हैं जो डेटा लिए गए हैं और ये सारी एग्जैक्ट स्पेसिफिक एक्टिविटी जो है वो नहीं बता पा रहे हैं। साथ ही साथ एक चीज और मानने की है कि यहाँ पे जो सैंपल सर्वे था वो 600 ही लोगों पे था, कंट्रोल सैंपल्स थे। इसके साथ उसमें ये भी था कि unaware of the how common the abnormality is in the wider population, भाई 600 पे ही आप इस चीज को फिक्स नहीं कर सकते कि ऐसा ही होगा, तो आपको वाइडर पॉपुलेशन पे एनालिसिस करना ही होगा। साथ ही साथ the study did not use autopsy detail. Autopsy detail क्या होती है कि जब कोई डेथ हो जाती है तो उसके बाद उसकी जो सलाइवा है, जो उसकी ब्लड सेल्स हैं, इन सबको चेक करके एक रिजल्ट निकाला जाता है कि इसमें क्या-क्या कमी थी, क्या-क्या इशू थे। तो ऑटोप्सी डिटेल्स जो थी उन सब पे भी ध्यान नहीं दिया गया, बल्कि कोरोनर्स जो थे डायग्नोसिस वो इसमें किया गया है। एक चीज और मैं बता दूं कि बच्चों को आप S S I D S जो है Sudden Infant Death Syndrome से कैसे बचा सकते हैं। सामान्यतः भारत में ऐसी व्यवस्था नहीं होती कि यहाँ बच्चे को माता-पिता से दूर सुलाया जाता है। विदेशों में, वेस्टर्न कंट्रीज में या फिर जो बहुत हाईली डेवलप्ड कंट्रीज है वहां बच्चे को माता-पिता से दूर सुलाया जाता है। फिर भी जहां बच्चे को माता-पिता से दूर सुलाया जाता है वहां कुछ ऐसी पर्टिकुलर चीजें हैं जिनसे आप सुरक्षा कर सकते हो, जैसे कि बच्चे को ओवर ड्रेस ना करें, बहुत ज्यादा कपड़े ना सुलाएं, क्योंकि वो उसके बॉडी को वेट कराएगा, हॉट करेगा, गर्मी पैदा करेगा, तो उससे इश्यू हो सकता है। साथ ही साथ जब बच्चा जग रहा होता है तो उसको उसके पेट के बल रखें, जिससे कि उसका बैक और शोल्डर स्ट्रांग होता है कि इन केस वो सो रहा हो तो वो अपने आप अपने शोल्डर और बैक के बल पे उठ जाए। स्मोकिंग ना करें, बच्चों को स्मोकिंग से दूर रखें। Keep baby in mom's room, जैसा कि मैंने आपको बताया, but in a separate sleeping area, ऐसा वेस्टर्न कंट्रीज में होता है।
एक चीज और है इंपॉर्टेंट कि बच्चे को कभी भी पेट के बल न सुलाएं, उन्हें उनकी जो बैक टू स्लीप है प्लेस करें, उनको पीठ पे रख के उन्हें सुलाएं। इस चीज का बहुत ज्यादा अच्छे तरीके से ध्यान रखें। सेफ स्लीप हमेशा बेबी के लिए इंपॉर्टेंट है और हमारे यहाँ तो इस पर बहुत ध्यान दिया जाता है। खासतौर पे प्री मैच्योर बेबी की एक बहुत बड़ी समस्या बन के उभर भी रहा है, तो सभी साथ ही साथ एनीमिया की एक समस्या जो फीमेल में है उसका भी इलाज किया जाना आवश्यक है। ये कुछ रिकमेंडेशंस हैं जो इस pdf के थ्रू आप अवेयर कर सकते हैं। मेरी सलाह यही है। स्मोकिंग और हेल्दी लाइफस्टाइल माताएं हैं, जो बहनें हैं, जो भी माँ बनने वाली हैं, वो रखें जिससे कि उनके बच्चे स्वस्थ और सुंदर पैदा हों और आने वाले भारत का बहुत बेहतरीन तरीके से निर्माण कर सकें। इसी के साथ दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।